हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में short umbrella Baju बनाना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर हमने भी ब्लाउज़ लिया है। तो इस ब्लाउज़ में हम short umbrella Baju लगाएंगे और सीखेंगे कि किस तरीके से हम short umbrella Baju को लगाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमें इस तरीके से आर्म होल्स को मेज़र कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए, टोटल हमारा आर्म होल्स आ रहा है नौ इंची। अब देखिए, सबसे पहले हमें कटिंग करनी है फ्रिल की। तो देखिए, यहाँ पर हमने सिल्किन वाला कपड़ा लिया है short umbrella Baju बनाने के लिए। आप कड़क कपड़ा ना लें, एकदम सिल्किन कपड़ा लें, इससे हमारा जो घेर है वो बहुत अच्छा आता है। तो देखिए, इस तरीके से फोल्ड कर लिया है हमने। अब देखिए, यहाँ पर फोर पार्ट में रखने के बाद एक बार और इस तरीके से फोल्ड कर लेना है फैब्रिक को। तो इस तरीके से हमने टोटल आठ लेयर में फैब्रिक को रख लिया है। इस तरीके से रखने के बाद देखिए, यहाँ पे हमें बराबर कर लेना है आगे वाली साइड से। और इसके बाद देखिए, यहाँ से टोटल लेंगे, देखिए कितने, साढ़े दस इंची। और यहाँ से लिया है हमने दस इंची से थोड़ा सा एक्स्ट्रा। अब देखिए, यहाँ से हमें लेना है कितना, चार इंची। चार इंच लेने के बाद देखिए, यहाँ पे दूसरी साइड है वहाँ पे हमें लेना है साढ़े चार इंची। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मार्किंग अच्छे से नहीं दिख रही है, आप इसी तरीके से मार्क करें। अब देखिए, सेंटर वाले हिस्से से भी हमने चार इंची पर मार्क किया है। अब यहाँ पर देखिए, बॉक्स बनाने के बाद यहाँ से देखिए, यहाँ पे हमें गोलाकार का शेप देंगे इस तरीके से। देखिए, इस तरीके से शेप देने के बाद हमें फ्रिल की लंबाई को लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से टोटल फ्रिल की लंबाई ली है हमने साढ़े छः इंची। अब इसके बाद देखिए, यहाँ पे एक इंच जगह छोड़ना है हमें आगे वाली साइड से, और आगे से आप आधा इंच डाउन करना है। यानी हमने लिया है कितना, पाँच इंची। अब इसके बाद लेंगे साढ़े चार इंची और उसके बाद लेना है चार इंच और यहाँ से लेना है साढ़े तीन इंच। अब देखिए, हमने सारे हिस्से में हाफ हाफ इंच डाउन कर लिया है। अब सभी मार्किंग को इस तरीके से बराबर करके मिला देंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमें इसके बाद कटिंग करनी है जहाँ से हमने मार्किंग की थी वहाँ वहाँ से। तो देखिए, इस तरीके से कट कर देंगे हम बाहर वाले हिस्से को। तो यहाँ पर देखिए, दोनों फ्रिलों की कटिंग हम एक साथ कर रहे हैं फ्रेंड्स, बड़ी और छोटी वाली। बाद में इसी को हम एक को छोटा कर देंगे। अब देखिए, यहाँ से आगे वाली साइड से भी कट कर देना है हमें इस तरीके से।
अब इस तरीके से कट करने के बाद जो डाउन वाला हिस्सा है उस साइड से भी हमें फ्रिल को अलग अलग कर देना है। देखिए इस तरीके से हमने दोनों फ्रिलों को अलग अलग कर लिया है। अब इसमें से हम दो पार्ट्स को निकालेंगे और उनको बराबर कर लेंगे। अब देखिए इसे हमें एक इंच छोटा करना है बड़ी वाली फ्रिल से, यानी इसको हम लेंगे यहाँ पर साढ़े चार इंची। और इसके बाद देखिए इस तरीके से हमें सारे हिस्से में एक इंच एक्स्ट्रा कट कर देना है बाहर की साइड से। तो आप इसी तरीके से बराबर कट कर दें एक्स्ट्रा। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने एक इंच एक्स्ट्रा कट कर दिया है। ये हमारी छोटी वाली फ्रिल है और दूसरी हमारी बड़ी वाली फ्रिल है। अब इसके बाद हम स्टिचिंग करना सीखेंगे। देखिए किस तरीके के दोनों फ्रिलों को ज्वाइन करना है। तो इसमें से देखिए एक हम बड़ी वाली फ्रिल को लेंगे और एक लेंगे छोटी वाली फ्रिल को। तो सबसे पहले देखिए दोनों के इसी तरीके से हमें ज्वाइन करना है और उसके बाद ही अटैच करना है। तो सबसे पहले देखिए बड़ी फ्रिल को रखेंगे और उसके ऊपर से रखेंगे छोटी वाली फ्रिल को। तो इस तरीके से बराबर करके रख लें, फ्रिल को बराबर रखें इस तरीके से। फ्रेंड्स, अगर आपकी फ्रिल में थोड़ा बहुत छोटा या फिर बड़ा रहता है तो आप इसको छोटा बड़ा भी कट कर सकते हैं। हाफ इंच कट कर ले आगे वाली साइड से अगर छोटी रहती है तो। तो देखिए इस तरीके से हमें बराबर इसको ज्वाइन कर लिया है। दोनों फ्रिलों को इसी तरीके से ज्वाइन करना है। ज्वाइन हमने कर लिया है। देखिए दूसरे को भी इसी तरीके से ज्वाइन कर लिया है। अब इसके बाद देखिए दोनों को इस तरीके से बराबर करेंगे और इनकी जो बाहर की साइड है वहाँ पर हमें पिको कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर बाहर की साइड के दोनों पार्ट्स पर पिको कर लिया है अच्छी तरीके से। अब इसके बाद हमें फ्रिल को अटैच करना है। तो फ्रेंड्स, डाउन वाले हिस्से में आप हाफ इंच डाउन में कट कर लें, इससे हमारी जो फ्रिल है वो आर्म होल्स में बराबर आएगी। तो देखिए यहाँ पर हम इस तरीके से दोनों को बराबर मेज़र करेंगे और उसके बाद देखिए सेंटर वाले हिस्से में रखना है और छोटी वाली फ्रिल को नीचे वाली साइड रखना है। अब इसके बाद सेंटर वाले हिस्से में रखना है इस तरीके से और इस तरीके से अटैच करना है। तो सारे हिस्से में अच्छी तरीके से हमें सिलाई को डालकर कंप्लीट कर लेना है। इसी तरीके से देखिए इस तरीके से वन साइड अटैच करने के बाद हमें फ्रिल को पलटना है और देखिए इस तरीके से दूसरी साइड भी हमें ज्वाइन कर लेना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम दोनों साइड अच्छी तरीके से ज्वाइन कर लेंगे और दूसरी वाली फ्रिल को भी हमें इसी तरीके से ज्वाइन करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी थोड़ी बहुत फ्रिल छोटी पड़ती है तो आप कट कर सकते हैं डाउन वाले हिस्से से। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हम इस तरीके से दोनों को बराबर लेंगे और अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग इसमें फिटिंग डाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोनों फ्रिलों को बराबर कर लेंगे और उसके बाद अपने ब्लाउज़ की फिटिंग डालकर कंप्लीट कर लेना है। तो आप दोनों साइड इसी तरीके से कंप्लीट कर ले डालकर इस तरीके से देखिए। तो इसी तरीके से देखिए हमने यहाँ पर फिटिंग को डालकर कंप्लीट कर लिया है फ्रेंड्स। तो देखिए इसी तरीके से अब हम फ्रिल को सीधा करेंगे और इस तरीके से देखिए हमारी शॉर्ट umbrella Baju है वो एकदम बनकर रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये शॉर्ट umbrella Baju कैसी लगी। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you watching my video friends.